नमस्ते दोस्तों, गहना गिर्वी सौफ्ट्वेर में आपका स्वागत है, आज हम लोग दूसरे व्यापारी के यहाँ ट्रांसफर करी हुई गिर्वी में पेमेंट करना हो तो वो कैसे करेंगे यह देखेंगे किसी दूसरे विपारी के यहाँ transfer करी हुई गिर्वी में payment करने के लिए सबसे पहले software में गिर्वी transfer return का icon बना आ रहा है उस पर click करेंगे अब जिस विपारी के यहाँ अपने गिर्वी transfer करी है उसका नाम डाल के search कर लेंगे इसमें आपने उस व्यापारी के यहां जितनी भी गिर्वी ट्रानसफर करी है वो सारी गिर्वियों की details आ जाएगी इसमें से जिस भी गिर्वी में आपको payment करना है या settled करनी है वो select कर लीजिए इसके साथ ही आप विपारी के नाम के अलावा जिस भी कस्टमर की गिर्वी ट्रांसफर करी है सिर्फ उस कस्टमर का नाम भी डालेंगे तो उससे भी गिर्वी सर्च कर सकते हैं इसमें आपको ट्रांसफर करी हुई गिर्वी की जानकारी आ जाएगी, जैसे कि गिर्वी ट्रांसफर करने की डेट, रखे हुए सामान का वजन, कितना मूलधन आपने लिया था, अथवा आज तक का ब्याज आटमाटिक कैल्कुलेट होकर आ जाएगा. अब जिस गिर्वी में आपको पेमिन्ट देनी है, उसको क्लिक करके उसको ओपन कर लीजिए. इस विंडो में आप देख सकते हैं कि हरे कलर में हाइलाइट करा जो टेक्स्ट आ रहा है, वो कस्टमर ने जब गिर्वी जमा करी थी उसकी डिटेल्स आ रही है, इसके अलावा उसके नीचे जो व्यापारी से हमारा लेन देन है, उसकी डिटेल्स आ रही है. जैसे कि मैंने यह गिर्वी आज ही ट्रांसफर करी है तो उसमें ब्याज शून शो कर रहा है, पर जैसे जैसे दिन बढ़ते जाएंगे, तो ब्याज आटमाटिक क्याल्कुलेट होके आती जाएगी. अब आज हम दूसरे व्यापारी को जो भी पे कर रहे है, उसकी जानकारी आप नीचे कॉलम्स में फिल कर दे, जैसे कि इंट्रेस्ट में पे कर रहे है, तो इंट्रेस्ट गिवन में अथवा मूलधन में पे कर रहे है, तो प्रिंसिपल गिवन में फिल कर दे. Suppose आज में पूरा payment ना करते हुए सिर्फ 2000 रुपे ही मूलधन में जमा कर रहा हूँ तो वो principle given में fill करके save कर दे बट अगर मैं आज इस गिर्वी में पूरा payment कर रहा हूँ तो जो भी बचा मूलधन और ब्याज है वो fill करके save and settle पे click कर दे आज के लिए विडियो में इतना ही धन्यवाद दोस्तों